Hello everyone, welcome back to HimachalSuccessBook. आज हम डिस्कस करेंगे 4 और 5 जून 2021 के करंट अफेयर्स। सबसे पहले हम Himachal Pradesh के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, उसके बाद नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, which has become the first district of Himachal Pradesh to provide online facility of medical consultation to citizens along with availability of beds in the hospitals? अस्पतालों में बिस्तरों की उपलब्धता के साथ साथ नागरिकों को चिकित्सा परामर्श की ऑनलाइन सुविधा प्रदान करने वाला Himachal Pradesh का पहला जिला कौन सा बन गया है? ये चार ऑप्शंस हैं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी कांगड़ा। तो कांगड़ा Himachal Pradesh का पहला ऐसा जिला बना है जहां पर कि ऑनलाइन मेडिकल कंसल्टेशन यानी कि चिकित्सा परामर्श दिया जाएगा। इसके अलावा हॉस्पिटल्स में कितने बेड्स अवेलेबल हैं इसकी जानकारी भी पूरी प्रदान की जाएगी। इसके लिए कांगड़ा के डीसी राकेश प्रजापति द्वारा कांगड़ा केयर पोर्टल लॉन्च किया गया। इनिशियली इस पोर्टल पर कोविड रिलेटेड ही इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि कोविड रिलेटेड कितने बेड्स अवेलेबल हैं और अगर किसी को कोविड रिलेटेड मेडिकल कंसल्टेशन चाहिए तो वही ऑनलाइन प्रोवाइड की जाएगी। इसके अलावा गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में कितने बेड्स अवेलेबल हैं उन सभी के बारे में भी जानकारी प्रदान की जाएगी कांगड़ा केयर पोर्टल के ऊपर। Recently, which former minister and chief whip in Himachal Pradesh government from Jubbal Kotkhai constituency assembly has passed away? हाल ही में जुब्बल कोटखाई निर्वाचन क्षेत्र से Himachal Pradesh सरकार के किस पूर्व मंत्री और मुख्य सचेतक का निधन हो गया है? ये चार ऑप्शंस हैं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए नरेंद्र बरागटा। नरेंद्र बरागटा इनका विधानसभा क्षेत्र था जुब्बल कोटखाई और हाल ही में इनका निधन हो गया है। हॉर्टिकल्चर फील्ड में काफ़ी इनका कंट्रीब्यूशन माना जाता है Himachal Pradesh में। इसके अलावा ऑप्शन बी, सी और डी ये तीन पर्सनैलिटीज़ भी इनका भी हाल ही में निधन हो चुका है। तो याद रखिएगा नरेंद्र बरागटा, रामस्वरूप शर्मा, अमर सिंह चौधरी, सुजान सिंह पठानिया, इन सभी का निधन हो चुका है। आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा शोक व्यक्त किया गया और ट्वीट भी किया गया। तस्वीर में देख सकते हैं ये थे नरेंद्र बरागटा जी। इनका जन्म 15 सितंबर 1952 को शिमला डिस्ट्रिक्ट की कोटखाई के तहतोली विलेज में हुआ था। इन्होंने Himachal Pradesh यूनिवर्सिटी शिमला से पोस्ट ग्रेजुएशन की थी। इसके बाद वर्ष 1998 में पहली बार ये Himachal Pradesh विधानसभा में इलेक्ट हुए थे। उसके बाद वर्ष 2007 में जुब्बल कोटखाई विधानसभा क्षेत्र से री इलेक्ट हुए थे और वर्ष 1998 से 2002 तक ये minister of state for horticulture independent charge पर रहे थे और 2007 से 2012 तक हॉर्टिकल्चर, टेक्निकल एजुकेशन और हेल्थ मिनिस्टर भी रहे थे। वर्ष 2017 में तीसरी टर्म के लिए फिर से री इलेक्ट हुए थे और अभी प्रेजेंट गवर्नमेंट में Himachal Pradesh के चीफ व्हिप यानी कि मुख्य सचेतक थे Himachal Pradesh सरकार के। इसके अलावा public undertaking and members, rules and library members और एमिनिटीज़, इन कमिटीज़ के चेयरमैन भी थे नरेंद्र बरागटा।
Who is the chairman of Himachal Pradesh private educational institution regulatory commission? Himachal Pradesh निजी शिक्षण शैक्षणिक संस्था नियामक आयोग के अध्यक्ष कौन है? ये चार ऑप्शंस हैं। करेक्ट आंसर है option C, major general retired Atul Kaushik. Major general retired Atul Kaushik Himachal Pradesh निजी शैक्षणिक संस्था नियामक आयोग के अध्यक्ष हैं। देखिए न्यूज़ में क्यों है। ऊना डिस्ट्रिक्ट के हरोली तहसील के बाथू विलेज में एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी। इस यूनिवर्सिटी द्वारा कुछ स्टूडेंट्स को ब्लैकमेल किया जा रहा था, उन्हें हरास किया जा रहा था, उनके ओरिजिनल सर्टिफिकेट वापस नहीं दिए जा रहे थे। इसके लिए उन स्टूडेंट्स ने पुलिस में भी कंप्लेंट की, लेकिन पुलिस द्वारा भी कोई संज्ञान नहीं लिया गया। इसके बाद उन स्टूडेंट्स द्वारा ये जो कमीशन है यहाँ पर डायरेक्ट कंप्लेंट की गई और इन्होंने, यानी कि जो चेयरमैन है इस कमीशन के, major general Atul Kaushik retired, इन्होंने इस बात का संज्ञान लिया और इन्होंने अब ऑर्डर जारी किए हैं कि Himachal Pradesh का कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन या फिर एफिलेटेड जो भी यूनिवर्सिटी है वो सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट ही रखेगी स्टूडेंट्स के, जब तक वे फिजिकल वेरिफिकेशन होती है। यानी कि जब आप एडमिशन लेंगे किसी भी यूनिवर्सिटी में, किसी भी इंस्टीट्यूशंस में, तो फिजिकल वेरिफिकेशन की जाएगी जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उनसे, और उसके बाद जो कैंडिडेट्स के सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट है वही रखे जाएंगे। इसके अलावा अगर कोई भी डॉक्यूमेंट क्रॉस चेक करना है तो यूनिवर्सिटी से या फिर प्रीवियसली जिस बोर्ड में उन्होंने स्टडी की है स्टूडेंट्स ने, वहाँ से वो क्रॉस चेक कर सकते हैं। लेकिन ऐसा स्ट्रिक्टली कहा गया कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट किसी स्टूडेंट के कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन और यूनिवर्सिटी अपने पास नहीं रखेगी। इसके अलावा इनके द्वारा ये भी ऑर्डर दिया गया कि अगर कोई भी स्टूडेंट किसी भी पुलिस स्टेशन में, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में कंप्लेंट रजिस्टर करता है तो सभी एसपीज़ को ये ऑर्डर दिया गया है कि वो एफआईआर करेंगे उस यूनिवर्सिटी के अगेंस्ट, उन मैनेजमेंट वालों के अगेंस्ट और रजिस्ट्रार के अगेंस्ट जिनके द्वारा ये ब्लैकमेलिंग और हरासमेंट की जा रही है। तो याद रखिएगा, अब से Himachal Pradesh की किसी भी यूनिवर्सिटी को ये हक नहीं है कि वो कैंडिडेट्स के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रखे, सिर्फ सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स ही रखे जा सकते हैं और फिजिकल वेरिफिकेशन करने के लिए एडमिशन के टाइम पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से फिजिकल वेरिफिकेशन कर की जा सकती है। बात करें इस कमीशन की, Himachal Pradesh private educational institution regulatory commission, Hindi में इसे बोलते हैं Himachal Pradesh निजी शिक्षण संस्थान नियामक आयोग। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी कि संवैधानिक निकाय है। इसका मतलब है कि इसे पार्लियामेंट्री एक्ट द्वारा बनाया गया है। एक्ट कौन सा है? Himachal Pradesh private educational institution regulatory commission act 2010। बात करें कि इस कमीशन का कार्य क्या है, तो प्रदेश के सभी निजी शिक्षण संस्थानों की फीस और कोर्स तय करना इस आयोग का काम है। इसके अलावा जो भी निजी संस्थान किस तरह से कार्य कर रहे हैं, स्टाफ का वेतन दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, उनकी योग्यता और किस तरह से कार्य कर रहे हैं, ये सारा का सारा ध्यान रखता है ये आयोग।
Amid COVID-19, artists are performing which performing art to spread awareness among the masses in comical way. COVID nineteen के बीच कलाकार हास्यपूर्ण तरीके से जनता के बीच जागरूकता फैलाने के लिए किस प्रदर्शन कला का प्रदर्शन कर रहे हैं? और ये जो कला है एक हास्यपूर्ण तरीके से इसे दर्शाया जा रहा है क्योंकि ये कला ही ऐसी है और इससे लोगों को जागरूक किया जा रहा है कि कोविड से कैसे बचा जा सकता है। ये चार ऑप्शंस हैं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बहरूपिया। आप देख सकते हैं इस तरह से बहरूपिया का वेश बनाया होता है इन आर्टिस्ट ने और जगह जगह जाकर लोगों को अवेयर करते हैं। हास्यपूर्ण तरीके से कुछ डायलॉग्स भी बोलते हैं, जैसे कि मेरा काम है यह खास क्योंकि मेरे पास है मास्क। इस तरह से हास्यपूर्ण डायलॉग भी बोलते हैं। और कुछ जगह जैसे कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में देखा गया कि भूतों की तरह इन्होंने ड्रेसअप किया था और शिमला टाउन में भी देखा गया, सोलन में भी देखा गया कि लंबरदार तरीके से इन्होंने ड्रेसअप किया था और लोगों को माइक के जरिए अवेयर कर रहे थे कि सोशल डिस्टेंसिंग रखें और मास्क वगैरह लगाएं। जो भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो काफ़ी सपोर्ट कर रही है और इन्हें और पुलिस भी सपोर्ट कर रही है। तो याद रखिएगा बहरूपिया इस आर्ट को परफॉर्म किया जा रहा है इनके द्वारा। Who has been appointed as the new co in-charge of the Himachal Pradesh Congress? Himachal Pradesh Congress का नया सह प्रभारी किसे नियुक्त किया गया है? ये चार ऑप्शंस हैं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी संजय दत्त। ये है संजय दत्त और Himachal Pradesh कांग्रेस का नया सह प्रभारी इन्हें नियुक्त किया गया है। डिस्कस करते हैं नेशनल और international current affairs. First question is what is the theme of the World Environment Day 2021? विश्व पर्यावरण दिवस 2021 का विषय क्या है? करेक्ट आंसर है option A reimagine recreate restore. देखिए हर वर्ष 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम थी री इमेजिन रिक्रिएट रीस्टोर और इस बार ग्लोबल होस्ट है पाकिस्तान। और पहली बार वर्ष 1974 में वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया गया था और उस बार का स्लोगन था only on one earth. What is the rank of Indian men's hockey team in the latest International Hockey Federation World Rankings? भारतीय अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ विश्व रैंकिंग में भारतीय पुरुष टीम की क्या रैंक है? यानी कि जो इंडियन मैन हॉकी टीम है उसकी क्या रैंकिंग है इंटरनेशनल रैंकिंग्स में? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी फोर्थ। तो जो इंडियन मेंस टीम है हॉकी की, इनकी फोर्थ रैंक है वर्ल्ड में और वुमेन्स टीम है उसकी नाइन्थ रैंक है पूरे वर्ल्ड में। मेंस कैटेगरी में देखा जाए तो नंबर वन पर है बेल्जियम, सेकंड पर ऑस्ट्रेलिया, थर्ड पर नीदरलैंड और फोर्थ पर है इंडिया। वुमेन्स कैटेगरी में नंबर वन पर है नीदरलैंड, सेकंड पर है अर्जेंटीना और वुमेन्स की रैंक है नाइन्थ पूरे वर्ल्ड में। याद रखिएगा ये हॉकी टीम की रैंकिंग्स है। और हॉकी को जो रेगुलेट करता है उसे बोलते हैं इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, यानी कि इसके अलावा फेडरेशन इंटरनेशनल डी हॉकी भी कहते हैं इसे, एफ आई एच। इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के ल्यूज़ाने में और इसके प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट हैं Leandro Negre.
Who is the author of the book Savarkar a contested legacy 1924 to 1966? Savarkar a contested legacy 1924 to 1966 पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी विक्रम संपत। देखिए इन बुक्स को याद रखिएगा क्योंकि हम उन्हीं बुक्स को डिस्कस करते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो ये बुक लिखी गई है विक्रम संपत द्वारा। Which of the following organization has introduced world's first nano urea liquid for farmers across the world? निम्न में से किस संगठन ने पूरी दुनिया भर के किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है? तो ये पेश किया है I double F C O द्वारा। I double F C O की फुल फॉर्म है Indian farmers fertiliser corporation limited. इनके द्वारा वर्ल्ड का पहला नैनो यूरिया लिक्विड बनाया गया है। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और 3 नवंबर उन्नीस सौ सतासठ को I double F C O की स्थापना की गई थी, यानी कि Indian farmers fertiliser cooperative limited की स्थापना की गई थी। इसके चेयरमैन हैं बी एस नकाई और M D and C O हैं doctor U S Awasthi. Who has won the Kia N B A sixth man award 2021? Kia N B A sixth man award 2021 किसने जीता है? तो ये जीता है जॉर्डन क्लार्कसन ने। ये है जॉर्डन क्लार्कसन। एक टीम है जिसका नाम है उताह जैज, इसके ये प्लेयर हैं, इनका नाम याद रखिएगा Jordan Clarkson. TCS has opened its first European innovation centre in which of the country? TCS ने किस देश में अपना पहला यूरोपीय नवाचार केंद्र खोला है? तो ये खोला है इन्होंने नीदरलैंड की कैपिटल एम्स्टर्डम ने, एम्स्टर्डम में। सिर्फ इतना ही याद रखिएगा कि इनका जो यूरोपियन लेटेस्ट इनोवेशन हब है वो इन्होंने नीदरलैंड की कैपिटल एम्स्टर्डम में ओपन किया है। टीसीएस के सीईओ हैं राजेश गोपीनाथन। 1 अप्रैल उन्नीस सौ अठासठ को इसकी स्थापना की गई थी और हेडक्वार्टर है मुंबई में। अगर हम नीदरलैंड को मैप में देखें, यहाँ पर है इंडिया और ये रेड कलर में है, ये है नीदरलैंड। इसकी कैपिटल है एम्स्टर्डम और करेंसी है euro. Which one of the following है recently emerge as India's largest e pharmacy company? निम्न में से कौन हाल ही में भारत की सबसे बड़ी ई फार्मेसी कंपनी के रूप में उभरी है? देखिए ई फार्मेसी कंपनी का मतलब क्या है कि अगर आप कोई भी दवाई ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो आप इन कंपनीज के थ्रू मंगवा सकते हैं। तो इंडिया की सबसे बड़ी ई फार्मेसी कंपनी कौन बन गई है? तो ये बनी है फार्मीजी। आपने काफ़ी बार इसकी एड भी देखी होगी टीवी के ऊपर। तो फार्मीजी ने एक्वायर कर लिया है मेडलाइफ को और अब फार्मीजी इंडिया की सबसे बड़ी ऑनलाइन फार्मेसी कंपनी बन गई है। फार्मीजी इसकी स्थापना 2014 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। हेडक्वार्टर याद रखिएगा, पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। बात करें मेडलाइफ की, इसकी स्थापना भी 2014 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। Which of the following institutions has developed a smart windows to cut carbon emissions? इनमें से किस संस्थान ने कार्बन उत्सर्जन में कटौती के लिए स्मार्ट विंडो विकसित की है, यानी कि स्मार्ट विंडो यानी कि स्मार्ट खिड़की। तो ये विकसित की गई है आईआईटी गुवाहाटी के स्टूडेंट्स द्वारा। इससे जो कार्बन उत्सर्जन है उसमें कटौती की जाएगी।
World Milk Day is observed on which date every year? विश्व दुग्ध दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 1 जून को, यानी कि फर्स्ट ऑफ जून को हर वर्ष वर्ल्ड मिल्क डे मनाया जाता है ताकि लोगों को दूध की इंपॉर्टेंस के बारे में बताया जाए। और इस बार फोकस थीम थी sustainability in the dairy sector with messages around the environment. पहली बार वर्ष 2001 में इसे बनाया गया था और इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। 16 अक्टूबर 1945 को इस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है इटली के रोम में। अगर बात करें इंडिया की वाइट रेवोल्यूशन के बारे में, वाइट रेवोल्यूशन दूध से ही रिलेटेड है। तो वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में इंडिया की जो भी डेयरी इंडस्ट्री है उसको सेल्फ सपोर्टिव बनाने के लिए, यानी कि आत्मनिर्भर बनाने के लिए नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड द्वारा एक डेवलपमेंट प्लान तैयार किया गया और जुलाई 1970 में ऑपरेशन फ्लड जारी किया गया। Operation flood United Nations Development Programme और फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर भारत में लॉन्च किया गया था जुलाई 1970 में। और ऑपरेशन फ्लड की वजह से वाइट रेवोल्यूशन आई थी हमारे इंडिया में। और फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन बोला जाता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन को। इनका नाम याद रखिएगा, काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हुआ है। फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन किसे कहा, किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन को। और अगर पूछा जाएगा कि ऑपरेशन फ्लड किससे रिलेटेड है तो वाइट रेवोल्यूशन यानी कि दुग्ध क्रांति से रिलेटेड है ये। Who among the following has taken over as president of the Confederation of Indian Industry? निम्न में से किसने भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और जो पहले भी प्रेसिडेंट थे उनके बारे में भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो अभी नए प्रेसिडेंट बने हैं टी वी नरेंद्रन। याद रखिएगा, T V Narendran Confederation of Indian Industry के नए प्रेसिडेंट बने हैं। टाटा स्टील के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं टी वी नरेंद्रन और 2021-22 के लिए कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री का इन्हें चेयरमैन बनाया गया है। और इस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी 1895 में। Reserve Bank of India has cancelled the licence of which bank? भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द किया है? तो आरबीआई ने शिवाजी राव भोसले सहकारी बैंक, इस बैंक का लाइसेंस रद्द किया है और ये बैंक है पुणे में, पुणे है महाराष्ट्र में। इस बैंक का हेडक्वार्टर भी याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में बैंक के हेडक्वार्टर काफ़ी पूछे जाते हैं। तो आरबीआई द्वारा शिवाजी राव भोसले सहकारी बैंक जो कि महाराष्ट्र के पुणे में है, इसका लाइसेंस रद्द किया गया क्योंकि ना इनके पास एडिकेट कैपिटल थी, ना इनके पास एडिकेट अर्निंग प्रोस्पेक्ट था। इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए इस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया गया और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंतर्गत ही इस बैंक का लाइसेंस रद्द किया गया है। इसके अलावा मई 2021 में आरबीआई द्वारा यूनाइटेड कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड जो कि वेस्ट बंगाल के बांगन में स्थित है इसका हेडक्वार्टर, इसका लाइसेंस भी रद्द किया गया था। तो इन दोनों बैंक्स का नाम याद रखिएगा। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की pdf चाहिए तो आप Telegram चैनल से ले सकते हैं। Telegram पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की pdf प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.